इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Liftopram LS Tablet मस्तिष्क में कुछ रसायनों के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है जो मूड और व्यवहार को प्रभावित करते हैं। यह आपके मूड में सुधार करता है, चिंता, तनाव से राहत देता है, आपको बेहतर नींद में मदद करता है और आपकी ऊर्जा के स्तर को बढ़ाता है। Liftopram LS Tablet mood में अत्यधिक बदलाव को भी रोकता है और आपको कम उत्तेजित महसूस करने में मदद करता है। आप अवसाद और कम मूड के कम एपिसोड का अनुभव कर सकते हैं। इस दवा को काम करने में कई सप्ताह लग सकते हैं और इस दौरान आप अभी भी कम महसूस कर सकते हैं। यह संभावना है कि आप इस दवा को कम से कम छः महीने तक लेंगे, लेकिन संभवतः अधिक समय तक। प्रभावी ढंग से काम करने के लिए इसे नियमित रूप से लेने की ज़रूरत है। जब तक आपका डॉक्टर आपको न कहे, इसे लेना बंद न करें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Liftopram LS Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Liftopram LS Tablet दो दवाओं का एक मिश्रण है, एटिज़ोलम और एस्सिटालोप्राम, जो चिंता कम करने वाले और मूड बढ़ाने वाले प्रभाव डालते हैं। एटिज़ोलम एक बेंजोडाइजेपाइन यानी कि बीजीडी है जो गाबा की क्रिया को बढ़ाता है, एक रासायनिक संदेशवाहक जो मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य गतिविधि को दबा देता है। Escitalopram selective serotonin reuptake inhibitor यानी कि एसएसआरआई है जो सेरोटोनिन के स्तर को बढ़ाता है, एक रासायनिक संदेशवाहक जो मूड को बेहतर बनाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।